Hey guys, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों ले काफी यूनीक और हेल्दी प्रोडेक्ट लेकर आया हूँ I know यूनीक और हेल्दी का कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं है लेकिन आज जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो काफी जादा इंट्रेस्टिंग और शायद आप लोगों ने वो पहले कभी देखा भी नहीं होगा अगर देखा होगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताईएगा तो मेरे पास आज जो है वाइलेस ब्लुडूट इयर फोन है तो इसमें क्या येसा यूनीक है और क्या येसा हेल्दी है इसके बारे में आपको आगे वीडियो में पता ज़रूर पढ़ जाएगा तो ये ब्लुडूट इयर फोन हमें मिलते है डी पावर की तरफ से जिसका नाम है एर कॉन नेक बेंड अगर आप बॉक्स हो ध्यान से देखते हैं तो आपको नीचे की तरफ लिखा मिलेगा एर कंडेक्शन ब्लुडूट नेक बेंड इसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ इसकी स्पेसिफिकेशन वागे भी जो है मैं आपको आगे बताऊंगा तो सबसे पहले इसको जो है हम अन्बॉक्स कर लेते हैं तो और फटाफट से हमारे इस ब्लुडूट इयरफोन को बाहर निकाल लेते हैं तो गैस कुछ इस तरीके का ब्लुडूट इयरफोन हमें देखने को मिलता है gray color में है और almost इसकी जो build quality है वो rubber से बनी हुई है इसका अगर आप neckband देखते हैं तो काफी solid neckband इसमें हमें मिल जाता है like बहुत जादा hard है तो अगर आप rough user है तो इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है अच्छे तरीके से मैंने इसको mode word के देखा है तो ऐसी कोई दिक्कतर इसमें नहीं होगी वहीं अगर आप नीची की तरफ देखते हैं तो आपको जो ये metallic frame दिख रही है दोनों side में ये जो है असली कमाल इसमें हमें मिलता है तो guys इसमें आपको right side में buttons मिल जाते हैं volume up, volume down के power on off के लिए button मिलता है और यहाँ पर आपको LED light भी मिल जाती है जिसकारण ये indicate करता है कि connected है या फिर charge हो रहा है यहाँ पर आपको charging port भी देखने को मिल जाता है left वाले में आपको buttons मिलते हैं लेकिन deep power की branding आपको जो है इसमें मिल जाती है mic जो है नीचे side लगा हुआ है तो guys नीचे की तरफ आपको जो ये wires जैसे दिखने में लग रहा है ये wires नहीं है यही वो चीज है जिसके कारण ये Bluetooth earphone एक unique product बन जाता है तो अगर आप इसे ध्यान से देखते हैं तो ये जो है pipe है जिसमें आपको कोई भी wire इसके अंदर नहीं मिलता है और यहाँ पर जो आपको ऊपर ear tips मिल रहा है इसमें भी आपको कोई speaker देखने को नहीं मिलेगा तो भई sound कैसे produce होता है sound कैसे आता है ये एक बहुत बड़ा question mark बन जाता है तो ये जो आपको दो left और right में metallic body दिख रही है इनके अंदर ही speakers मिल जाता है तो guys यहाँ पर speakers हैं यहाँ से sound produce होता है और इन pipes के थुरू जाता है sound और यहीं से यह tip से निकलता है भार यहाँ पर आपको कोई speaker नहीं मिलते हैं आपको इन metallic body के अंदर ही speaker मिल जाते हैं जिसका मैं demo आप लोगों को दे देता हूँ तो guys मैंने जो है इसके अंदर sound play किया music play किया है इसमें जो है आप सुन सकते हैं कि इसमें से अभी sound निकल रहा है लेकिन जैसे ही मैं इन pipes को दबा दिता हूँ या इन दोनों में से किसी भी एक pipe को दबाता हूँ तो इसकी जो sound है वो आना बंद हो जाएगी जिसके तुरू हमें प्रूफ हो जाता है कि भाई इन में speakers नहीं है इसको आप continue पहन सकते हो इवन इसको पहन के सो भी सकते हो आपको ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा क्यों यह पूरी तरीके से rubber का बना हुआ है बहुत ज्यादा lightweight है यह आपके कान में लगा रहेगा आपको फरक नहीं पड़ेगा तो यह जो चीजे बहुत ही ज्यादा advantage है यह बहुत से लोग है जो दिन बर neckband पहनना यूस करना पसंद करते हैं लेकिन उनकी build quality जो है heavy होती जिसका रण वो बार बार उसको उतार के रखते हैं तो ऐसी को issue इसमें आपको नहीं मिलेगी और जो दूसरा बहुत ही जादा important advantage हमें Bluetooth earphone की तरफ से मिलता है जिसका रण मैंने इसको healthy week आए वो यह कि भाई यहाँ पे जो है आपको star value यहाँ पर कह सकते है radiation जो है आपको काफी जादा कम मिलता है as compared to बाकी के Bluetooth earphone क्योंकि यहाँ पे आपको speakers नहीं मिलते है तो आपके कान में directly कोई भी frequency जो है इसकी नहीं आएगी तो बाकी के जो Bluetooth earphone होते है उनकी frequency या फिर radiation power जो होता है वो थोड़ा हाई होता है लेकिन ऐसी कोई दिक्कत इसमें हमें नहीं देखने को मिलेगी वो में इसलिए किया रहा हूं अगर आपने पहले wireless Bluetooth यूज किया है तो जब आप उसको फर्स टाइम पहनते हैं तो आपको थोड़े दिर बादी आपका सार अगेरे थोड़ा से जो है दर्द होने लगता है शाद आप लोगों यह चीज फील की होगी वो जो है इसको सुनके कि मुझे लगा निता कि बेस इतना अच्छा होगा लेकिन बेस जो है काफी दमदार है अच्छा कासा सॉफ्ट प्लस हार्ड बेस जो है आपको इस दोनों में मिल जाते हैं लाउडनेस के बारे में अगर मैं बात करूं तो वो भी इसमें काफी बढ़िया है ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं होती है लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है वो यह कि अगर आप इन पाइप्स को दबाके रखते हो या फिर यह पाइप में कोई कट वगेरे लग जाता है या फिर किसी accidentally इसको आप ब्रेक कर लेते हो तो आपकी sound जो है एक तरीके का पूरी तरीके से destroy हो जाएगा तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है और इसके अगर मैं battery की बारे में बात करूं तो गाइज इसमें जो है battery आपको काफी अच्छी मिल जाती है तो मैं आप battery backup जो है इसने मुझे दी है मैंने दो दिन में call वगेरे भी किया है और इसके बाद music वगेरे भी सुनाया है YouTube वगेरे देखा है बहुत सी चीजे जो है मैंने की है फिर भी इसमें 50% battery अभी भी बता रहा है मैं खुद शॉक्ट हो गया हूँग कि मैंने पहले भी Bluetooth earphone यूज क ये जो Bluetooth earphone है काफी अच्छा option है इसका अगर मैं price बता हूँ तो वो आपको मिलने वाला है 3000 रुपीज इसकी जो best buying link के आपको description में मिल जाएगी overall ये Bluetooth earphone काफी बढ़िया है lightweight है long time के लिए इसको आप पहन सकते हो उसके लाबा radiation free है और battery life जो है वो तो काफी जादा कमाल की ह ट्रिबल जो है वो थोड़ा सा इसमें मुझे कम लगा है लेकिन base जो है काफी दमदार इसमें आपको मिल जाता है प्लीज मुझे comment में बताइए कि आपको ये technology जिसको air conduction technology कहा गया है वो आपको कैसी लगी है मुझे please comment में share किजिए अपने thoughts उसके साथ इस वीडियो को like करना बिल्कुल भी मत बूना नीचे like का button होगा उसको press कीजिए और subscribe का भी button होगा उसको भी press कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहूँ तो guys इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते है next वीडियो में तब तब के लिए bye bye take care and peace